Parliament reporter Hindi dictation start होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। सभापति महोदया, जनगणना कर्मियों को उनके असाधारण और उत्कृष्ट कार्य के लिए जनगणना पदक तथा सम्मान पत्र प्रदान करने के लिए यहाँ आकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। यह जनगणना 2011 के संचालन में कार्य में लगे हुए सभी लोगों के कठोर परिश्रम का ही परिणाम है कि इस संस्थान के इतिहास के पन्नों में एक और शानदार अध्याय जुड़ गया है। जनगणना कार्मिक इस विशाल कवायद को शानदार सफलता में बदलने के लिए अत्यंत विकट भूभाग तथा विपरीत परिस्थितियों में परिश्रम करते हैं। मुझे जनगणना कर्मियों को उनके द्वारा असाधारण उत्साह, कार्य की उच्च गुणवत्ता तथा कर्तव्य के प्रति समर्पण के लिए जनगणना पदक तथा सम्मान पत्र प्रदान करते हुए बहुत प्रसन्नता हो रही है। मैं सभी जनगणना पदक विजेताओं को बधाई देता हूँ और उनके भावी प्रयासों के लिए शुभकामनाएँ देता हूँ। विराम। भारत की जनगणना संचालन की एक लंबी और समृद्ध परंपरा है। हमारे देश में जनगणना संचालन का प्राचीनतम संदर्भ कौटिल्य के अर्थशास्त्र में और इसके बाद अकबर के समय में आईन अकबरी में अबुल फजल के लेखों में मिलता है। तथापि अपने आधुनिक वैज्ञानिक स्वरूप में सबसे पहली व्यवस्थित और आधुनिक जनगणना देश में अठारह सौ पैंसठ से अठारह सौ बहत्तर के बीच असमकालिक ढंग से आयोजित की गई थी। भारत में पहली बार समकालिक जनगणना अठारह सौ इक्यासी में आयोजित की गई थी। इस प्रकार यदि अठारह सौ बहत्तर के बाद से जनगणना की जाए तो 2011 की जनगणना इस श्रृंखला की पंद्रहवीं जनगणना थी। विराम। अठारह सौ बहत्तर से आज तक बिना विराम लगातार सफलतापूर्वक जनगणना का आयोजन भारतीय जनगणना को विशिष्ट तथा अद्वितीय बना देता है। विराम। एक बहुजातीय, बहुभाषी तथा बहुसांस्कृतिक समाज को देखते हुए भारत में जनगणना कराना एक चुनौतीपूर्ण कार्य है। विराम। इस कवायद की जटिलता की कल्पना इसी तथ्य से की जा सकती है कि जनगणना की अनुसूची 16 भाषाओं में प्रसारित की गई थी तथा 18 भाषाओं में प्रशिक्षण दिया गया। विराम। देश के 35 राज्यों और 7000 शहरों तथा 8 लाख गांवों में जनगणना करने के लिए लाखों गणनाकर्ता तथा पर्यवेक्षक लगाए गए थे। 2011 की जनगणना की विशेष बात यह थी कि इसमें घरों की गणना संबंधी अनुसूचियों के साथ ही राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्ट्रार को तैयार करने के लिए अनुसूचियाँ भी वितरित की गई थीं। मैं इस जनगणना कार्य में सहयोग देने के लिए अपने सभी देशवासियों को बधाई देता हूँ। उनके सक्रिय और संपूर्ण सहयोग के बिना इस विशाल कार्य को केवल 21 दिनों में पूरा करना संभव नहीं हो पाता। विराम। भाइयों, इबोला उस खतरे का नाम है जो समूची दुनिया पर मंडरा रहा है। अमेरिका, भारत, यूरोप से लेकर संयुक्त राष्ट्र तक सभी देश इस खतरे से निपटने के लिए चौकन्ने हो गए हैं। इबोला दरअसल उस वायरस का नाम है जो चार पश्चिमी अफ्रीकी मुल्कों में अपनी चपेट ले चुका है। माना जाता है कि इबोला का लाइलाज संक्रमण होने के बाद नब्बे फीसदी मामलों में मौत तय है। इसलिए हर देश इस कोशिश में जुटा है कि उसके यहाँ तक न पहुँचे।
खतरनाक इबोला का संक्रमण। इबोला वायरस एक विषाणु है और इससे फैलने वाली बीमारी का नाम भी इबोला है। कई अफ्रीकी देशों में यह एक गंभीर बीमारी का रूप धारण कर चुकी है। इस बीमारी में शरीर में नसों से खून बाहर आना शुरू हो जाता है, जिससे शरीर के अंदर रक्त स्राव शुरू हो जाता है और इससे 90 प्रतिशत रोगियों की मृत्यु हो जाती है। इस रोग की पहचान सर्वप्रथम सन उन्नीस सौ छिहत्तर में इबोला नदी के पास स्थित एक गाँव में की गई थी। इसी कारण इसका नाम इबोला पड़ा। वर्तमान में यह स्थान कांगो नामक देश में है, लेकिन फ़िलहाल एक बड़ी चुनौती है कि इन मरीजों से स्थानीय लोगों में यह संक्रमण न फैल जाए। विराम। यह खतरा इस देश तक ही सीमित नहीं है, पूरी दुनिया के लिए है। भारत समेत कई देशों ने हवाई अड्डों पर प्रभावित देशों से आने वाले यात्रियों के लिए इबोला की जाँच अनिवार्य कर दी है। कई एयरलाइंस ने प्रभावित देशों में अपनी उड़ानें स्थगित कर दी है। इबोला का इतना डर है कि क्योंकि इसमें होने वाली बीमारी का इलाज अभी तक लगभग असंभव है। इसके अलावा अफ्रीकी देशों में इलाज की सुविधाएँ जितनी और जैसी हैं, उसमें मरीजों के बचने की संभावना बहुत कम हो जाती है। लिहाजा यूरोप से लेकर चीन तक सावधानी बरती जा रही है। चीन में अफ्रीकी देशों से आने वाले यात्रियों पर विशेष नज़र रखी जा रही है। विराम। भारत भी इबोला को लेकर चौकन्ना हो चुका है। हालाँकि संक्रमित देशों से भारत की कोई सीधी उड़ान नहीं है, लेकिन सूडान और कांगो में संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन के तहत भारतीय शांति सैनिक तैनात हैं। विराम। सरकार ने भारतीय फौजियों को सावधानी बरतने को कहा है। इन देशों से लौटने वाले शांति सैनिकों पर विशेष निगाह रखी जा रही है। विराम। जरूरत पड़ने पर इन देशों से आने वाले यात्रियों की मेडिकल जाँच भी की जाएगी। विराम। इबोला वायरस पानी या हवा के ज़रिए नहीं फैलता और इसके फैलने का एकमात्र ज़रिया किसी संक्रमित जीव या व्यक्ति से सीधा संपर्क है। इबोला वायरस चमगादड़ों और सुअरों के ज़रिए फैल सकता है और जब कोई इंसान इसका शिकार हो जाता है तो फिर उससे सीधे संपर्क में आने वाले किसी भी दूसरे इंसान को यह जकड़ सकता है। यह रोग पसीने और लार से फैलता है। संक्रमित खून और मल के सीधे संक्रमण में संपर्क में आने से भी यह फैलता है। इसके अतिरिक्त यौन संबंध और इबोला से संक्रमित शव को ठीक तरह से व्यवस्थित न करने से भी यह रोग हो सकता है। विराम। सभापति महोदय, आज हर तरफ़ किसानों के ऊपर मार पड़ रही है। बरसात तो देश में जैसे खत्म ही हो गई है। उसका कारण है कि पेड़ पौधे नहीं लगाए जा रहे हैं, बिजली की चोरी हो रही है, वनों की कटाई हो रही है, पान, पानी की चोरी हो रही है। जब नहर निकलती है तो उसे बीच में ही काट दिया जाता है। जो नहर के टेल पर रहने वाले किसान हैं वे पानी से वंचित रह जाते हैं। जो जबर लोग हैं वे पानी ले लेते हैं और गरीब किसानों को पानी नहीं मिलता। स्थिति यह हो गई है कि जैसे अजगर छोटों को निगल जाता है, वैसे बड़े लोग छोटे किसानों को निगल रहे हैं। विराम। व्यवसायी लोग दो महीने में या एक महीने में और दस दिन में अपना व्यवसाय जमा लेते हैं, लेकिन किसान खेती के साथ ऐसा नहीं कर सकता। आयात निर्यात के दौरान अगर कृषि मंत्री जी या सरकार की तरफ़ से कोई नई खोज हुई हो, जैसे आजकल नए नए बीज आ रहे हैं, तो मेरा मानना यह है कि हो सकता है कि।
ऐसा कोई शोध करके इनके पास कोई नतीजा आया हो कि उनमें से बीज डालते ही फसल एकदम पैदा हो जाती हो। आज विदेशों से जो बीज लेकर हम अपनी जमीन उगा रहे हैं, हमने उसमें सुना है कि भौतिक तरीके से भी उसकी पैदावार को बढ़ाया जाता है। हो सकता है कि ऐसा कोई नतीजा सरकार के पास आया है, इसी वजह से प्रधानमंत्री जी ने कहा कि है कि गेहूं और चावल की खेती बंद कर दें और तरकारी उगाएं, फल उगाएं, लेकिन मैं नहीं समझती कि तरकारी और फल दस दिन या एक दिन में उग जाएंगी। पहले खेत को तैयार करना पड़ेगा जिसमें महीनों लग जाते हैं, उसमें मेहनत मशक्कत करनी पड़ेगी क्योंकि फिर उनको बेचकर गोदामों में जाना है, खाद के लिए जाना है, फिर पानी की तरफ देखना होगा, नहरें तो खत्म हो गई हैं, फिर बिजली की तरफ देखेंगे। सब इस बात से परिचित हैं कि बिजली की हालत हमारे देश में क्या है। खुद प्रधानमंत्री जी ने भी इस बात पर चिंता जताई है। ऐसा कोई बीज मंत्र कृषि मंत्री जी के पास आया हो तो कृपया मुझे भी बताएं क्योंकि मैं भी किसान हूं और मैं भी गेहूं और चावल की खेती को बंद करके उस बीज को जहां कहीं वह मिलता हो वह कृपया इस सदन को बताएं ताकि हम सब लोग बाहर जाकर अपने किसान भाइयों को बताएं। विराम। महोदय, वह उस तरह के बीज को ले लें ताकि वह बीज जमीन में डालें और एकदम से फसल उग जाए और वह बाजार में बिक जाए। विराम। लेकिन बावजूद इसके उसकी बिक्री के लिए प्रावधान करने पड़ेंगे। आपको बाजार में ले जाने के लिए कुछ ऐसे प्रावधान जुटाने पड़ेंगे जहां किसान अपने माल को लेकर जाएं और उसको आगे ऐसे केंद्र मिले जहां उसको खरीद लिया जाए। विराम। ऐसा नहीं करना पड़े कि उसको केंद्र में जाकर रख दिया और किसान परेशान है। मैंने खुद अपने गोदाम में आलू डाल दिया लेकिन इसकी कीमत उसकी नहीं मिल रही है कि हम उसका किराया दे सकें और आलू को निकालकर अपने आप प्रयोग कर लें या बाजार में बेच दें। ऐसा कोई केंद्र होना चाहिए ताकि उसकी खपत उसमें हो जाए। यह सरकार की जिम्मेदारी है कि वह हर किसान की फसल की खरीद की जिम्मेदारी ले और हर किसान को ऐसा आश्वासन दे कि अगर उसकी फसल को किसी तरह से प्राकृतिक आपदा से नुकसान होता है या उसको कीड़ा खा जाता है तो किसान को उसका इतना प्रतिशत मुआवजा मिल जाएगा। विराम। महाराष्ट्र में कपास की खेती ज्यादा होती है और मैं जिस क्षेत्र से आता हूँ वह तट क्षेत्र है, वहां पर चावल की खेती ज्यादा नहीं होती है। मेरे कोंकण क्षेत्र में किसान बागबानी की ओर बढ़ने लगे हैं। मेरे क्षेत्र में आम और काजू की खेती सबसे ज्यादा होती है। हम अखबारों में पढ़ते रहते हैं कि जो किसान गन्ना पैदा करता है उन्होंने गन्ना जला दिया। महाराष्ट्र में भी गन्ना इतना ज्यादा पैदा होता है कि यदि किसानों को उनके गन्ने का उचित दाम मिल जाए तो अच्छा हो। गन्ना ज्यादा होने के कारण वहां चीनी का उत्पादन भी ज्यादा होता है। गत कई वर्षों से महाराष्ट्र में यह मांग होती रही है कि चीनी निर्यात करने का अधिकार राज्य को मिलना चाहिए। यदि राज्य को यह अधिकार मिल जाए तो किसान को उसकी उपज का उचित मूल्य मिल सकता है। विराम। इसके साथ ही कपास का उत्पादन अधिक होने के कारण इसके निर्यात की बात आती है। विराम।
कुछ हद तक राज्य को यह अधिकार दिया जाता है लेकिन आज गोदामों में कपास और चीनी का भंडारण जमा किया हुआ पड़ा है विराम यदि इसके लिए भी निर्यात का अधिकार राज्य को दे दिया जाए तो किसानों को बहुत फायदा मिल सकता है विराम केंद्र सरकार को इस बारे में गंभीरता से सोचने की आवश्यकता है विराम जिससे किसान लाभान्वित हों विराम।